हाय एवरीवन, इस वीडियो में झारखंड के जनजातीय विद्रोह के बारे में देखेंगे। तो झारखंड के जनजातीय विद्रोह के अंतर्गत आज देखेंगे ढाल विद्रोह के बारे में। तो जेपीएससी और जेएसएससी से ढाल विद्रोह से जितने सारे क्वेश्चन बन सकते हैं सारे इस वीडियो में देखेंगे, तो वीडियो के अंत तक बने रहिए। तो चलिए देखते हैं ढाल विद्रोह। तो पहला क्वेश्चन है, झारखंड में जनजातीय विद्रोह के प्रारंभ के लिए निम्न में कौन सा राजनीतिक कारण उत्तरदायी था? तो झारखंड में अधिकांश जो जनजातीय विद्रोह हुए उनके शुरुआत के लिए कौन सा राजनीतिक कारण उत्तरदायी था? तो पहला क्या है, अंग्रेजों द्वारा आदिवासियों का शोषण, तो वह बिल्कुल सही है। अंग्रेजी कानूनों को आदिवासी क्षेत्रों में जबरन लागू कराया जाना, यह भी सही है। तो अंग्रेजों द्वारा जो भी प्रशासनिक या सैन्य या भूमि संबंधी कानून था वो भी जनजातीय क्षेत्रों में लागू किया जाना, यह भी जनजातीय विद्रोह का प्रमुख कारण था। तो ऑप्शन सी सही हो जाएगा, उपर्युक्त दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न पर विचार करें। तो अंग्रेजों द्वारा अस्थायी बंदोबस्त का लागू किया जाना, अकालों की पुनरावृत्ति। अंग्रेजों के इनमें से कौन से झारखंड में जनजातीय विद्रोह की शुरुआत के लिए शुरुआती आर्थिक कारण थे? तो इसका आर्थिक कारण के बारे में यहाँ पूछा गया है। तो शुरुआती आर्थिक कारण क्या था? अंग्रेजों द्वारा अस्थायी बंदोबस्त का लागू किया जाना, यह भी था। अखालों की पुनरावृत्ति, यह भी सही था। तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन सी, एक और दो दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इनमें से कौन सा क्षेत्र झारखंड में जनजातीय विद्रोह के लिए कौन, इनमें से कौन सा झारखंड में जनजातीय विद्रोह के लिए उत्तरदायी सामाजिक सांस्कृतिक कारण थे? तो झारखंड में जनजातीय विद्रोह के लिए उत्तरदायी सामाजिक सांस्कृतिक कारण कौन थे? तो क्या है, ईसाई धर्म का विस्तार का प्रयास। तो झारखंड में ईसाई धर्म का प्रयास विस्तार का प्रयास किया गया, यह भी कारण था। दिकुआ द्वारा आदिवासी को हीन समझा जाना, जो झारखंड से बाहर के लोग थे वे यहाँ के निवासियों को अपने से नीच समझते थे, ये भी सही है। जनजातियों की परंपराओं में हस्तक्षेप का प्रयास, ये भी सही है, यानी कि उपर्युक्त सभी। अगला है, झारखंड के विरुद्ध अंग्रेजों के विरुद्ध झारखंड में किया गया पहला विद्रोह कौन था? तो अंग्रेजों के विरुद्ध झारखंड में किया गया पहला विद्रोह कौन था? तो इसके लिए आपको टाइम पीरियड कब हुआ है जानना जरूरी है। तो संथाल विद्रोह कब हुआ था? तो संथाल विद्रोह जो है अठारह सौ पचपन में हुआ था, काफी महत्वपूर्ण है। चेरो विद्रोह कब हुआ था? तो चेरो विद्रोह जो है अठारह सौ से लेकर अठारह सौ उन्नीस इसका टाइम पीरियड है चेरो विद्रोह का। इसके बाद है ढाल विद्रोह। ढाल विद्रोह जो है सत्रह सौ सड़सठ में हुआ था। इसके बाद है munda vidroh. तो munda vidroh का टाइम पीरियड कब माना जाता है? अठारह सौ पंचानवे से लेके उन्नीस सौ इसका टाइम पीरियड है। तो इसमें तो अब इसका आंसर क्या हो जाएगा? आराम से आप ऑप्शन डी इसका दे सकते हैं। तो अंग्रेजों के विरुद्ध किया गया पहला जनजातीय विद्रोह ढाल विद्रोह सत्रह सौ सड़सठ, किसके नेतृत्व में वो था? जगन्नाथ ढाल। और कितने वर्षों तक रहा था? दस वर्षों तक रहा था। अगला सवाल वही है, ढाल विद्रोह कब शुरू हुआ था? सत्रह सौ सड़सठ में। और अंग्रेजों का प्रवेश कब हुआ था? तो अंग्रेजों का प्रवेश जो है झारखंड में पहली बार सिंहभूम में हुआ था। कब? सत्रह सौ सड़सठ में ही। और प्रवेश के तुरंत बाद सिंहभूम क्षेत्र में ही ढाल विद्रोह की शुरुआत हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ढाल विद्रोह की अवधि मानी जाती है तो ढाल विद्रोह दस वर्षों तक चला था और शुरू कब हुआ था? सत्रह में। अब दस जोड़िएगा तो हो जाएगा सत्रह सौ सतहत्तर तक चला था, इसका टाइम पीरियड है, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से ढाल विद्रोह का नेता कौन था? तो ढाल विद्रोह का नेता कौन था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका जगन्नाथ ढाल, ऑप्शन सी। तो जगन्नाथ ढाल जो है वे ढाल विद्रोह के नेता थे। उन्होंने ढाल विद्रोह का नेतृत्व किस कारण से किया? उनका नेतृत्व के कारण भी उनका कुछ मंशा तो रहा होगा। तो था अंग्रेजों ने जो वहां सिंहभूम के क्षेत्र के जो राजा थे जगन्नाथ ढाल, इसको हटा के नीमू ढाल को राजा बना दिया था। तो उसी के खिलाफ जगन्नाथ ढाल के नेतृत्व में ढाल विद्रोह हुआ था। अगला है, उसके बाद जगन्नाथ ढाल को उन्नीस सत्रह सौ सतहत्तर में पुनः ढालभूम क्षेत्र का राजा घोषित किया गया, तब विद्रोह शांत हुआ था। अगला है, निम्न में से कौन सा क्षेत्र ढाल विद्रोह से सर्वाधिक प्रभावित था? तो ढाल विद्रोह से सर्वाधिक प्रभावित क्षेत्र कौन सा था? तो उसका सही आंसर हो जाएगा ढाल विद्रोह, जैसे कि सिंहभूम क्षेत्र में सर्वाधिक इसका प्रभाव था, ऑप्शन डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ढाल विद्रोह का प्रमुख कारण क्या था? तो ढाल विद्रोह का प्रमुख कारण क्या था? अंग्रेजों द्वारा सिंहभूम क्षेत्र में किया गया सैन्य आक्रमण, यह प्रमुख कारण के अंतर्गत नहीं था। अंग्रेजों द्वारा सिंहभूम क्षेत्र की जनता को इस क्षेत्र से बेदखल करना, यह भी नहीं था। अंग्रेजों द्वारा सिंहभूम क्षेत्र की दीवानी प्राप्त कर इस क्षेत्र को अपने अधिकार में लेना, ये बिल्कुल सही है, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ढाल विद्रोह का शाब्दिक अर्थ क्या है? तो ढाल विद्रोह का शाब्दिक अर्थ क्या है? तो ढाल विद्रोह का शाब्दिक अर्थ जो हो जाएगा आपका, ढाल राजा के नेतृत्व में संपूर्ण ढाल राज की जनता के विद्रोह, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ग्यारहवां सवाल है, ढाल विद्रोह के दौरान अंग्रेजों ने जगन्नाथ ढाल को अपदस्थ कर ढालभूम का राजा किसे घोषित किया था? तो अंग्रेजों ने जगन्नाथ ढाल को राजा के पद से हटा के ढालभूम क्षेत्र का राजा किसको बनाया था? नीमू ढाल को बनाया था। और नीमू ढाल कितने वर्षों तक शासन कर पाए? दस वर्षों तक। और अंततः सत्रह सौ सतहत्तर में नीमू ढाल को राजा के पद से हटा के जगन्नाथ ढाल को पुनः राजगद्दी सौंपा गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंग्रेजों द्वारा जगन्नाथ ढाल को किस वर्ष पुनः ढालभूम का राजा घोषित किया गया? सत्रह सौ सतहत्तर। नेक्स्ट नेक्स्ट है, पुनः ढालभूम का राजा बनाए जाने के एवज में अधिकतम कितना कर देने कर देने का स्वीकार किया था? जब सत्रह सौ सतहत्तर में पुनः अंग्रेजों ने जगन्नाथ ढाल को ढालभूम का राजा बना दिया तो कितना टैक्स देना स्वीकार किया था? तो टैक्स देना जो स्वीकार किया था वो आपका था चार हजार रुपये वार्षिक स्वीकार किया था। अगला है, किस वर्ष अंग्रेजों द्वारा ढालभूम के कर की राशि चार हजार से बढ़ाकर चार हजार दो सौ सड़सठ रुपया कर दिया गया? किस वर्ष? तो सन 1780 में अंग्रेजों द्वारा ढालभूम क्षेत्र का जो कर्ज था इसको चार हजार से बढ़ा के बयालीस सौ सड़सठ रुपया कर दिया। ऑप्शन सी राइट आंसर है। अगला है, निम्न में से किस अंग्रेज अधिकारी को ढाल विद्रोह का दमन करने हेतु भेजा गया था? तो ढाल विद्रोह को दमन करने हेतु किसको भेजा गया था? इसमें दो, दो व्यक्ति को भेजा गया था, एक था लेफ्टिनेंट रुक और चार्ल्स मेगन। तो लेफ्टिनेंट रुक और चार्ल्स मेगन किसमें है? Option A. तो ढाल विद्रोह का दमन किसने किया था? लेफ्टिनेंट रुक और चार्ल्स मेगन। काफी महत्वपूर्ण सवाल है, आप माइंड में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, तो ये थे ढाल विद्रोह से बनने वाले प्रमुख सवाल। अब अगले जनजातीय विद्रोह के बारे में देखेंगे।